Hey guys, welcome to the love and light 369 tarot. कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी अच्छे होंगे गाइस और अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। सो गाइस, रीडिंग का टॉपिक है आप जिनके बारे में सोच रहे हो वो अभी आपके बारे में क्या सोच रहे हैं। सो वही हम देखेंगे इस रीडिंग में और जानने की कोशिश करेंगे कि क्या आता है रीडिंग में। लेट्स सी, अब हम शुरू करते हैं रीडिंग को, देखते क्या आता है। सबसे पहली बात तो गाइस, ये एक TIMELESS रीडिंग है, जब भी आपको मिले आप इसे देख सकते हो, आपको हेल्प करेगी। और ये एक general रीडिंग है, सो ज़रूरी नहीं कि सभी के साथ रेजोनेट करे। हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट करे, हो सकता है किसी किसी के ही साथ करे। सो प्लीज़ पॉजिटिवली रीडिंग को देखें। और अब हम रीडिंग को शुरू करते हैं और देखते हैं क्या आता है रीडिंग में। प्लीज़ यूनिवर्स बताएँ जो हमारे व्यूअर्स हैं उनके पार्टनर की फीलिंग्स, इमोशंस और उनके थॉट्स क्या हैं हमारे व्यूवर्स के लिए। लेट्स सी कि अभी मैं नहीं ले रही इन्हें। Alright, Nine of Cups, Three of Wands, Ace of Pentacles. Clear है आपके पार्टनर आपको अपने विश फुलफिलमेंट मानते हैं और आपको पाने के लिए ये सब कुछ करने के लिए तैयार है, चाहे वो कितने ही चैलेंजेस आ जाएं सामने, कितने ही प्रॉब्लम्स आ जाएं, लेकिन आपके जो पार्टनर हैं आपको पाना चाहते हैं और आपको पाने के लिए कुछ भी करने के लिए तैयार हैं। सो, कहीं क्यों? क्योंकि आप इनके विश फुलफिलमेंट हो और ये जो RELATIONSHIP है ये स्टेबिलिटी चाहते हैं इस RELATIONSHIP में, ये भी क्लियर दिखता है। एंड आई थिंक इनको ये फील हो रहा है कि इस RELATIONSHIP में स्टेबिलिटी के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, ऐसी स्टेबिलिटी नहीं मिल सकती, या फिर अगर इनकी तरफ से इशू कि ये नहीं दे पा रहे स्टेबिलिटी तो भी यू नो ये आपको देना चाहते हैं, इस RELATIONSHIP में रहना भी चाहते हैं बिकॉज आप इनके विश फुलफिलमेंट हो, बट इनकी कुछ चैलेंजेस, कुछ प्रॉब्लम्स की वजह से नहीं कर पा रहे उस काम को। सो ये उनसे उन्हें फेस कर रहे हैं और उन्हें फेस करने के लिए रेडी हैं। एक ब्लेसिंग की तरह इस RELATIONSHIP को देखते हैं, ये तो क्लियर है। और बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग अट्रैक्शन है और बहुत ज़्यादा पैशनेट फील करते हैं आपके लिए, ये भी क्लियर है यहाँ पर। See, Ace of Wand, passion attraction के बारे में ही बात करता है ये कार्ड। सो बहुत ज़्यादा पैशन और बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन है आपको लेकर के। Judgement, Nine of Swords, Five of Pentacles, Eight of cups, page of cups. आपके जो पार्टनर है ना, आपको खोने से बहुत ज़्यादा डरते हैं, ये क्लियर है यहाँ पर। आपको खोने से बहुत ज़्यादा डरते, इतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग यहाँ पर you know ये आपके लिए जो जो भी इनकी फीलिंग्स है इतनी स्ट्रॉन्ग है आपके लिए, मीन्स कि इनसे कंट्रोल नहीं होता है, ठीक है। एक्चुअली ये बहुत विशेस मांगते हैं इस RELASTIONSHIP के लिए, आपके लिए, आपके लिए बहुत प्रार्थनाएं करते हैं कि आप इन्हें मिल जाओ। और जब भी इस बारे में सोचते हैं ना कि आप इनसे दूर हो रहे हो, ये बहुत परेशान होते हैं। इनकी रातों की नींदें उड़ी हुई हैं, ना तो रात में नींद आ रही है ना दिन में चैन पड़ रहा है, और ये बहुत सोचते हैं उस चीज़ के बारे में, ठीक है। पेज ऑफ कप्स का कार्ड, दी हाई प्रीस्टेस। ये चीज़ ये आपसे छुपाते हैं, ये चीज़ कभी ज़ाहिर नहीं होने देते कि स्माइल ऐसे मेंटेन करते हैं अपने फेस पे, ऐसा सबको शो करते हैं कि इनको तो कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता। बॉटम द डेक से लवर्स का कार्ड है, इनको तो कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता, इन्हें तो कुछ परवाह ही नहीं है इस RELASTIONSHIP की आपकी। बट दरअसल बात ये है कि ये इस चीज़ को छुपाते हैं कि ये पीछे से रोते भी हैं, परेशान भी होते हैं, रातों को जग जग करके सोचते भी, दिन में भी सोचते हैं, आपके लिए प्रे भी करते हैं और you know ये आपके लिए इतना कुछ फील करते हैं और आपको ये खोना नहीं चाहते। ये चीज़ें ज़ाहिर नहीं होने देते। आपको लगता होगा कि इनको कोई परवाह नहीं है, आपको लगता होगा कि इनको कोई टेंशन नहीं है, इनको तो कोई फ़िक्र ही नहीं है, बट ऐसा नहीं है। ये बहुत सोचते हैं। आपके पार्टनर फ्लर्ट करते होंगे, ये आपका, ये आपसे एज में छोटे भी होंगे कुछ लोगों के लिए, एंड ये फ्लर्ट भी बहुत करते होंगे, सबके साथ करते होंगे, दोस्त भी बहुत बनाते होंगे, चाहे वो लड़की हो चाहे वो लड़के हो, दोस्त बहुत होंगे। फ्लर्टिंग, मजाकिया इनका नेचर होगा, मजाक वगैरह करते रहते होंगे। और ये चीज़ से आपको काफ़ी जेलस भी फील होती होगी, हर्ट भी होता होगा कि you know ये ऐसा करते हैं ये काम। बट आपको एक चीज़ बता दूँ मैं यहाँ पर कि ये इंसान आपके लिए सीरियस है, ठीक है। ये आपको कहते हैं ना कि हकीकत में, वो कहते हैं ना पाना चाहता है, सो ये हकीकत में आपको पाना चाहते हैं, ये हकीकत में आपको अपना बनाना चाहते हैं। सिर्फ ये सबसे फ्लर्ट करते हैं बट आपसे प्यार करते हैं ये, बिकॉज़ ये आपके लिए रोते हैं, आपके लिए रातों में जगते हैं, आपके लिए प्रे करते हैं कि आप इनकी लाइफ, आप इनको मिल जाओ एंड आप इनसे कभी दूर मत जाओ। बट ये चीज़ें शो नहीं होने देते कभी भी, ये क्लियर है। आपको हमेशा ऐसे ही करेंगे कि you know आप अगर ऐसी बात भी करते हो ना कि तुम मिस करते हो मुझे, तो ये यही बोलते होंगे नहीं, मुँह पे सीधा ये बोलते हो कि नहीं मैं मिस नहीं करता या नहीं करती, नहीं मैं नहीं सोचता या नहीं सोचती, मैं तो यहाँ बिज़ी था, वहाँ बिज़ी थी, ये था वो था। क्योंकि चीज़ों को छुपाते, ये फीलिंग्स को छुपाते, बताते नहीं है कि आखिर ये सोच क्या रहे थे, आखिर चल क्या रहा है। आपके लिए इमोशनल है बहुत ज़्यादा। ऐसे इंसानों का पता है क्या होता है, ये इंसान कभी खुल के नहीं बताते, लेकिन कभी ऐसी सिचुएशन इनके सामने आती है कि you know जिस दिन इन्होंने अपना मुंह खोला, जिस दिन इन्होंने आपको अपनी दिल की जो बातें हैं, जिस दिन इन्होंने आपको बोली, उस दिन मैं ये ज़रूर देख पा रही हूँ यहाँ पर कि आप जो है बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाओगे, आप रो दोगे इनकी बातों को सुन करके, एंड आप शौक पे हो जाओगे कि इतना कुछ कहाँ छुपा रखा था अभी तक। वो एनर्जी है यहाँ पर। आपको लगता है तो सबके साथ ऐसा करते हैं, करते हैं, लेकिन आपके लिए सीरियस नज़र आते हैं। तो chariot, six of cups, ten of swords, king of wand. Gym lover हो सकता है, और उसी के साथ मुझे यहाँ पर ये भी दिखता है कि आप दोनों के बीच में कुछ डिफरेंसेस भी हो सकते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी कास्ट, रिलीजन एंड एज का, लेकिन उसके बावजूद भी आप दोनों का जो रिश्ता है वो बहुत प्यारा है। एक्चुअली आप दोनों ही डरते हो, दरअसल आपको दोनों को ही ये चीज़, इस चीज़ का एहसास है, ये चीज़ आप दोनों को ही पता है कि हमारी कास्ट, रिलीजन और ये सारी चीज़ें, ये प्रॉब्लम है। एक टाइम पे हो सकता है हमें दूर भी होना पड़े, जबकि हम नहीं होना चाहते तब भी। ये चीज़ें भी बहुत सोचते हो। ये एक चीज़ है जो कि आप दोनों के बीच में एक उदासी क्रिएट कर रही है। वो एक्साइटमेंट जो थी ना RELASTIONSHIP में, जैसे जैसे टाइम बीता वैसे वैसे वो एक्साइटमेंट चली गई और टेंशन आ गई, बिकॉज आप दोनों ही एक दूसरे को खोना नहीं चाहते हो। ये भी दिखता है कि आप बहुत स्ट्रांगली खड़े हो, मीन्स कि आप तैयार हो इनके लिए हर प्रॉब्लम से लड़ने के लिए, और आपके पार्टनर आपको जाहिर नहीं होने दे रहे कि ये भी तैयार है, बट ये तैयार है। अगर इनका ये है कि अगर आप अपनी तरफ से कदम बढ़ाते हो तो ये भी मीन्स कि आपका साथ देंगी, ठीक है। बट होता ये है कि आप दोनों जब भी ये वाली जो स्ट्रेंथ लेकर के आते हो ना अपने अंदर कि हम साथ में मिलकर के करेंगे, देन उसके बाद में आप बहुत लोगों के बारे में सोचने लग जाते हो। वो आपकी फैमिली के बारे में, आप उनकी फैमिली के बारे में, उनको कैसा लगेगा, उनको कैसा लगेगा, फिर क्या होगा, वो क्या होगा, ये क्या होगा, इसी में फिर वो स्ट्रेंथ सब ख़त्म। फिर आपका यही होता है कि देखते हैं आगे क्या होता है, लास्ट ख़त्म यही होती है बात कि देखते हैं आगे क्या होता है, तब के तब देखेंगे। ये चल रहा है आप दोनों का।
Okay, four of cups, four of swords, two of wands. देख लो कितना सोचते हैं, आप खुद ही देख लो। सिक्स ऑफ सॉर्ड्स, सी चारों कार्ड ओवर थिंक है। आपके पार्टनर किसी और में कोई इंटरेस्ट, आपके पार्टनर किसी और में इंटरेस्टेड बिल्कुल नहीं है, ठीक है, बिल्कुल भी नहीं। आप देखो कितने सारे ऑफर्स आते हैं, तीन तो ऑलरेडी रखे हैं, एक और दिया जा रहा है इनको, लेकिन ये इंटरेस्टेड नहीं है, ठीक है। ये सिर्फ आपके बारे में सोचते हैं, दिल आप इनका जो है आपके पास ही है और जो आपके लिए फीलिंग्स है किसी और के लिए नहीं है। और ये बहुत सोचते हैं आपके लिए, ओवर थिंक बहुत करते हैं, इस रिश्ते के फ्यूचर के बारे में बहुत सोचते हैं। इनको लग रहा है कि आपके बिना लाइफ बहुत मुश्किल है आगे बढ़ पाना, बिकॉज इनको लगता है कि अगर आपका साथ मिल जाए तो लाइफ बहुत इजी है, और अगर आपका साथ नहीं मिलेगा तो लाइफ बहुत मुश्किल है, ऐसा ये फील कर रहे हैं। जबकि इनका बिहेवियर बहुत इनमेच्योर है, लेकिन ये फिर भी इतना डीपली आपके लिए फील कर रहे हैं। Four of wands, five of swords, death, ten of cups, temperance. आपके पार्टनर आपके साथ फ्यूचर के सपने बहुत देखे और देखते भी हैं। आपके साथ सेलिब्रेट करना, आपके साथ घूमना फिरना है, शादी करनी है, फैमिली बनानी है, लेकिन जब भी ये थॉट आता है ना, बस यही है कि आपको खोने से डरते हैं। ये चारों कार्ड्स का अगर एक वर्ड में मैं बताऊं तो सब ज़्यादा कुछ एक्सप्लेन ना करते हुए एक शब्द में बताऊं तो ये आपको खोने से डरते हैं। सोचते बहुत है, लेकिन जब इनको ये समझ में आता है ना कि पता नहीं फ्यूचर में क्या होगा, तो ये डर जाते हैं। आपसे दूर किसी भी हालत में नहीं होना चाहते, ये तो क्लियर है कि आपसे किसी भी हालत में दूर नहीं होना चाहते हैं। तो इनका मैंने जितने भी कार्ड्स निकाले, मैंने हमेशा कार्ड्स को यही निकाला कि मैं देखती हूँ कि और क्या है, और क्या है, और क्या है। सो हर बार के कार्ड्स में मुझे यहाँ पर यही दिखा कि आपके लिए फीलिंग्स हैं और प्योर है और बहुत स्ट्रॉन्ग और बहुत इमोशनल है, चाहे दूसरी दुनिया के लिए कुछ भी हो, लेकिन आपके लिए प्यार इनका सच्चा है। आपके लिए ये फील जो करते हैं ना वो बहुत प्योर है, ठीक है, फीलिंग्स बहुत प्योर है आपके लिए। मैं ये चीज़ देख लेती हूँ कि इस रिश्ते का आगे क्या होना है, ठीक है, लेट्स सी इस रिश्ते में आगे क्या होना है।
Tower, Empress, Star, Knight of Wands, इतने पॉजिटिव कार्ड है, थ्री ऑफ कप्स, फिर ये टावर क्यों है? टावर का कार्ड क्यों है? Lovers, okay, Empress, King of Swords, Page of Swords, okay okay so आगे क्या होने वाला है? एक्चुअली आपको आगे किसी तरीके का सरप्राइज़ मिल सकता है, ठीक है, कोई भी किसी भी तरीके का, किसी के लिए गुड न्यूज़ और किसी के लिए बैड न्यूज़ भी हो सकती है। बट जितने पॉजिटिव कार्ड्स उससे मुझे दिख रहा है कि जो भी न्यूज़ होगी, हो सकता है शॉक कर दे, हो सकता है थोड़ा सा परेशान कर दे, बट ये अच्छे के लिए ही होगा जो भी होगा। कुछ लोग प्रेगनेंसी मैनिफेस्ट कर रहे हैं, ठीक है, जो लोग I feel कि आप में से कुछ लोग फिज़िकल हुए हैं, मैरिड हो तो काफ़ी टाइम से I think आप बेबी चाह रहे थे लेकिन प्रॉब्लम्स आ रही थी बहुत ज़्यादा, सो I think कि आप वो चीज़ मैनिफेस्ट कर पा रहे हो और वो चीज़ मुझे यहाँ पर दिख रही है, वो आपके लिए एक सरप्राइज़ होगा। और अगर आप अनमैरिड हो और ऐसा कुछ है सो वहाँ पर आपको थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है, आपको चीज़ों को लाइटली नहीं लेना है। अगर आप चाहते हो तो तो कोई बात नहीं है, और अगर आप नहीं चाहते हो तो आपको ध्यान देने की ज़रूरत है, ठीक है। एक्चुअली मुझे ऐसा लगता है कि आप में से कुछ लोग ऐसे रहे हैं जिन्होंने बहुत सपने देखे हैं इनके आपके पार्टनर के साथ बेबी के, एंड वो चीज़ें कहीं ना कहीं मैनिफेस्ट हो रही हैं आपकी लाइफ में। आगे कोई ना कोई किसी न किसी तरीके का आपको सरप्राइज़ मिलने वाला है, ठीक है, ये मुझे यहाँ पर दिखता है। कुछ लोगों के लिए प्रेगनेंसी का सरप्राइज़ है, कुछ लोगों के लिए आपके जो पार्टनर है वो आपकी लाइफ में वापस आ सकते हैं, ये भी मुझे यहाँ पर दिख रहा है, अगर ये आपसे दूर हैं तो, ठीक है। और अगर आपसे दूर नहीं है, फिज़िकल भी नहीं हो, तो I feel कि काफ़ी रोमांटिक आगे का जो टाइम रहेगा इस RELASTIONSHIP में, काफ़ी एक्साइटमेंट और काफ़ी रोमांस आपको देखने को मिलेगा। कुछ लोगों के लिए तो मुझे यहाँ पर दिख रहा है कि आप कहीं बहुत अच्छी जगह घूमने फिरने भी जा सकते हो, ये भी मुझे दिख रहा है। आप एक साथ बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड करोगे अगर आपका सब कुछ ठीक चल रहा है तो, और अगर आपका सेपरेशन चल रहा है तो आपके पार्टनर आपकी लाइफ में वापस आ रहे हैं, ठीक है। और उसके बाद डेफिनेटली खुशियाँ तो आनी है। एंड कुछ लोगों के लिए मुझे दिख रहा है कि आप जो है प्रेगनेंसी मैनिफेस्ट कर रहे हो, जो कि एक सरप्राइज़ और एक शॉकिंग न्यूज़ की तरह होगा, बट इस RELASTIONSHIP को एक नया मोड़ देगा और एक RELASTIONSHIP के लिए बहुत पॉजिटिवली वर्क करेगा, ये मुझे आगे दिख रहा है। ऑलराइट, So yeah thank you so much guys ये थी आप लोगों के लिए एक छोटी सी रीडिंग। I hope आपसे रेजोनेट की हो, I hope आपको पसंद आई हो। रेजोनेट की हो तो मुझे बताइएगा ज़रूर कमेंट बॉक्स में। पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक अपना ख्याल रखें। Bye bye, take care, see you again.